जब भी कोई व्यक्ती गौतम बुद्ध के संग में शामिल होता था, तो बुद्ध उसे सबसे पहले शान्त रहने के लिए कहते थे। ध्यान की अवस्था में जाने से पहले उस भिक्छू को शान्त रहना सिखाया जाता था। आज के दौर में हर तरफ शोर ही शोर है, इसकी वजह से दिमाग में तनाव पैदा होना लाजमी है। ऐसे में अगर आप हर रोज कुछ देर मौन रहने का अभ्यास करते हैं, तो इससे आपके तनाव पैदा होने वाले हार्मोन के लेवल में कमी आती है। इसे आपका दिमाग शान्त होता है, गुस्सा नियंत्रित रहता है, और तनाव बढ़ाने वाले हार्मोन का लेवल घटता है। तो आज के इस विडियो में हम जानेंगे कि किन मौके पर हमें शान्त रहना है और किन मौके पर हमें बोलना है और शान्त रहने से हमारे अंदर क्या बदलाव आ सकता है। कि गुरु जी कल सुबह कुछ अच्छी बात बताने वाले हैं, सब लोग रात को सही समय पर सो जाते हैं और सुबह उठकर सभी लोग नदी में सनान करने के बाद वापस गुरु जी के सामने उपस्थित हो जाते हैं। तो आप जो चाहेंगे वही मिल जाएगा। आपकी जिन्दगी में चमतकारिक बदलाव शुरू हो जाएंगे। जरूरत से ज्यादा बोलना या चुप रहना दोनों ही अच्छी बात नहीं है। जैसे जरूरत से ज्यादा बारिश हो जाना या फिर धूप दोनों ही दिक्कत देती है। उसी तरह अनावश्यक बोलने से भी काफी नुकसान होता है। गुरू कहते हैं कि पहला ऐसा मौका जहां पर व्यक्ति को चुप रहना चाहिए। बिना तथ्य के ना बोले अगर आपके पास कोई तथ्य नहीं है तो वहाँ चुप रहने में ही भलाई है। चुप बैठने से दिमाग में नई कोशिकाओं का निर्माण होता है। और इससे ज्ञान की व्रिद्ध होती है। बोलने में भलाई वहीं है। जहां आपको किसी चीज के बारे में पूरा ज्यान हो। अगर आप बिना तथ्य के कहीं बोलते हैं या फिर बेवजह बोलते हैं तो आपका वहाँ मजाग भी बन सकता है। लेकिन फिर भी बोलते जाते हैं और फिर बाद में दूसरे लोग उनके जाने के बाद उनका मजाक उड़ाते हैं। जब तक आपको उस तथ्य के बारे में अच्छा घ्यान नहीं है, उसके बारे में पता नहीं है, तो वहाँ चुप रहना ही ज्यादा समझदारी है। गुरु ने कहा, दूसरा ऐसा मौका जहां पर व्यक्ति को चुप रहना चाहिए। वह आपको कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन आप उसकी नजरों में गिरते चले जाएंगे, हो सकता है कि कल वो भी आपसे पद में बड़ा हो जाए, पद में आपसे जब वह बड़ा हो जाएगा, तो आज जो रवय्या आपका उसके साथ है, आने वाले समय में वो भी आपके करना चाहिए, लोगों को लगता है कि अगर वह अकड कर बोलेंगे और सामने वाले को नीचा गिराने की कोशिश करेंगे, तो वो बड़े बन जाएंगे, तो ये उन सब की भूल है, बड़े होने की बजाए, आप उनकी नजरों में गिरते चले जाएंगे, गुरु ने प्रतिष्ठा तो बड़ेगी ही, साथ ही साथ लोगों की नजरों में तुम समझदार व्यक्ती बनते जाओगे, गुरु ने आगे कहा, तीसरा मौका जहां पर व्यक्ती को चुप रहने में ही भलाई है, क्रोध या घ्रणा करने वाले लोग, जब कोई अपना या सगा संब संबंधी आप पर क्रोध कर रहा हो, आपका अपमान कर रहा हो, तो आपको उस वक्त चुप रहना चाहिए, ताकि सामने वाले का गुब्बारा पूरी तरह से फट जाए, आप यदि सही है, तो उसे कभी भी माफी मत मांगो, और चुप रहकर ही सही समय का इंतजार करो, वो आप उस समय शांत है, तो ये आदर संबान देने की निशानी होती है, इससे ना तो कोई छोटा होता है, और ना ही बड़ा, अगर आपको क्रोध हा रहा है, तो आप या तो वहां से किसी का अनादर किये बिना चले जाएं, या फिर चुप रहे, क्रोध करने से आपके रिष लोगों ने छेड़ खानी की, तो वो सांप बहुत ही गुस्सा हो गया, जिससे घर में जो तलवार पड़ी हुई थी, उसी को लपेट कर कसने लगा, और धीरे धीरे उसका पूरा शरीर कट गया, ठीक उसी प्रकार हमारा गुस्सा भी हमारे शरीर को तलवार की भांती काट गुस्सा ध्यान से खत्म होता है, प्रति दिन अगर आप ध्यान की मुद्रा में बैठे, तो आपका गुस्सा आपके नियंत्रण में रहेगा, गुरु आगे कहते हैं कि ये तो ये तरीका है, कि आप प्रति दिन ध्यान का अभ्यास करें, इससे आपके शरीर में जो हार्मो गुस्से को बढ़ावा देते हैं, वो सब तुम्हारे नियंत्रण में रहेंगे, जिससे तुम्हारे शरीर गुस्से पर आसानी तरह से काबू पालेगा, लेकिन एक तरीका ये भी है, कि जब भी आपको गुस्सा आए, तो आप ये समझने का प्रयास करें, कि क्या मेरा गुस गुस्सा आ रहा है, तो आप वहां से हटने का प्रयास करें, वहां से दूर चले जाएं, धीरे धीरे समय के साथ आपका दिमाग शान्त हो जाएगा। गुरु ने कहा, चौथा ऐसा मौका, जहां पर इनसान को बहुत ही समझदारी के साथ काम लेना चाहिए, वहां पर आप दूसरे के मुद्दे पर बोलेंगे, तो ये आपके लिए अनिष्ट कारी होगा, इसमें केवल और केवल आपका ही नुकसान है, जल्द ही आप कहीं भी किसी दो लोगों के बीच हो रहे, विवाद में जल्दी अपनी टांग ना डालें, अगर सामने वाला आपको बुला र करवाने के लिए, कुछ लोग फाल्तू में दूसरे के विवाद में कूद पड़ते हैं, इससे उनके मान सम्मान और मर्यादा पर लोग उंगली उठाने लगते हैं, गुरु कहते हैं कि दस मौकों में से, पांचवा ऐसा मौका जहां पर व्यक्ति को बहुत ही समझदारी के साथ छुप रहना चाहिए, आपके शब्दों से किसी मित्र को हानी न पहुंचेए, अगर आपके शब्द सामने वाले के परिवार या मित्रों की प्रतिष्था के बारे में बुरी जхलक दिखा रहे हैं, तो वहां आपको छुप रहना चाहिए, किसी के परिवार या फिर म बात करने का प्रयास करते रहना चाहिए। अगर आप बिना चिल्लाए कोई बात नहीं कह सकते तो आपका चुप रहने में ही भलाई है। किसी पर चिल्लाने से आपके व्यवहार के बारे में पता चलता है। ज्यादा बोलने से चीजें हमेशा खराब ही होती है। कई बार कुछ रिष्टे ज्यादा तेज बोलने की वजह से तूट जाते हैं, इसलिए अपनी आवाज में मीठा पन लाए, आपके शब्दों से आपके दोस्त को हानी नहीं पहुँचनी चाहिए, कभी-कभी जब हम दोस्तों से मजाक कर रहे होते हैं, तो आपके शब्दों स हमेशा नुकसान ही होता है, किसी और की प्रतिष्ठा को अपने शब्दों के माध्यम से उसे हानी नहीं पहुँचानी चाहिए, यदि आपके शब्दों से किसी और की प्रतिष्ठा को ठेज पहुँच रही है, तो वहाँ आपको चुप हो जाना चाहिए, जब कोई व्यक् जब कोई आदमी आपके सामने किसी तीसरे आदमी की बुराई कर रहा हो, तब तुम्हें चुप रहकर बस सुनना चाहिए, अपनी राय व्यक्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो आज आपके सामने किसी तीसरे की बुराई कर रहा है, वो कल किसी और के सामने आपकी बुराई यदि आपने कुछ कहा है, तो नीति शास्त्र के अनुसार जो अपने मूह को बंद रखता है और बुध्धी से काम करता है, वही इंसान समझदार होता है, बिना जरूरत के बोलना, किसी के बारे में, किसी के बीच में बोलना, ये गलत बात है, कभी-कभी हमारे लिए, बुध व्यक्ति को चुप रहना चाहिए, जब कोई नहीं समझे आपकी भावना, यदि आपको लग रहा है, कि कोई व्यक्ति आपकी भावना, दुख या परेशानी को शब्दों में नहीं समझ रहा है, यदि आपको लग रहा है, कि सामने वाला व्यक्ति, आपकी भावना या जुप ही रहे क्योंकि ऐसे लोगों को आपकी भावना या दुख से कोई मतलब नहीं होता है। आमने वाला आपकी भावनाओं को ठीक तरीके से समझ रहा है। आप जो कह रहे हैं वो ठीक से सुन रहा है। तब ही आप उसे अपनी बात कहें। गुरु कहते हैं कि आठवा मौका जहां पर आपको चुप रहना चाहिए। उसके दुख या समस्या को सुने। उसके दुख या समस्या को किसी और को ना बताएं। वो इसलिए नहीं बता रहे हैं कि आप उसकी समस्याओं का समाधान कर देंगे। बलकि वह इसलिए भी बता रहा है कि सामने वाला उसकी बात को समझ रहा है। कई बार बताने से दुख कम हो जाते हैं। आपको अपना दुख इसलिए बता रहा होगा कि उसे लग रहा है कि आप उसकी बात को समझ रहे हैं। दुख बांटने से कम हो जाता है इसलिए जब कोई व्यक्ति अपना दुख आप से व्यक्त करें तो आप चुप मार कर उसकी बात को बहुत ही ध्यान से सुनें ताकि उसके दुख कम हो जाए उसके मन का बोज Hani हलका हो जाए क्योंकि उसके मन में जो भी बातें थी वो आपको सब बता दिया गुरू आगे कहते हैं कि दस जगह में से नौ ही ऐसी जगह जहां पर आपको चुप रहना चाहिए जहां पर दुष्ट प्रकर्ती के लोग रह रहे हो और गाली गलोज कर रहे हो तो आप वहां पर मत जाईए ऐसी जगह से आप चुप चाप निकल जाए अर्थात अपने प्रतिक्रिया दिये बिना आप वहां से चले जाएं क्योंकि जिसकी जुबान खराब होती है जो दुष्ट प्रकर्ती के लोग होते हैं उनको आप ऐसे समय में नहीं समझा सकते हैं जब उनका दिमाग पूरी तरह से शान्त हो जाए तब ही वो आपकी बात सुनेंगे इसलिए जहां पर दुष्ट प्रकर्ती के लोग आपकी बात को ना मानते हो और ना ही सुनते हो तो आपको वहां पर नहीं बोलना चाहिए वो हर जगह अपनी सफलता का धिंडोरा पीटने लगते हैं ऐसे में क्या होता है कि कई लोग आपकी सफलता से खुश नहीं होते हैं अगर आप अपनी सफलता का जबरदस्ती लोगों में धिंडोरा पिटवा रहे हैं तो लोगों की नकारात्मक ऊर्जा आपको प्रभावि कि तुम सब अब जाओ और उतारो अपने जीवन में मेरी ये 10 बातें और जीवन को खुशी-खुशी से जियो, क्योंकि मेरी ये 10 बातें आपके जीवन में किसी वर्दान से कम साबित नहीं होगी. तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी. अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक करना मत भूलिएगा.